Hello everyone, welcome to abhipedia. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, reasoning faculty at abhipedia, and today in this session we are going to discuss square और rectangular Sitting Arrangement. देखिए, आपको जो सर्कुलर Sitting Arrangement है उसी का एक आप बोल सकते हैं कि उससे रिलेटेड ही आपको ये बन रहा है, ठीक है, जो एक टॉपिक है। बट इसमें आपको स्क्वायर के साथ में, मतलब सर्कुलर जो अरेंजमेंट है उसके साथ साथ में आपको लीनियर, लीनियर अरेंजमेंट के भी कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे, कुछ टर्म्स आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। तो इसी के साथ हम सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप Punjab, all Punjab Govt exams की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, जिसमें कि आपका naib tehsildar, food inspector, cooperative inspector, punjab patwari, Punjab police SI and Punjab police जो है कांस्टेबल, इन सभी की तैयारी करना चाहते हैं, साथ ही साथ एक्साइज एंड टैक्सेशन इंस्पेक्टर, ये सभी एग्ज़ाम को आप प्रिपेयर करना चाहते हो तो आप प्रिपेयर कर सकते हैं विद abhipedia, और सिर्फ और सिर्फ कितने में, फोर ट्रिपल नाइन में, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, इसको एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ मैं आपको सभी को बताना चाहता हूँ, अगर आपने हमारा जो है व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आपको बायो में मिल जाएगा। चलिए, सबसे पहले मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूँ कि कॉन्सेप्ट क्या है, रेक्टेंगुलर या स्क्वायर Sitting Arrangement क्या है। इस तरह से आपको एक स्क्वायर की फॉर्म में या रेक्टेंगल की फॉर्म में जो है सिटिंग आपको दी जाएगी। देखिए, इसमें ये जो पोर्शन होता है, ये वाला, जहाँ पे दो लाइंस मिल रही हैं, जहाँ पे दो साइड्स मिल रही हैं, तो उसको बोलते हैं कॉर्नर। कॉर्नर की जगह यहाँ पे इसको वर्टेक्स वर्ड भी आपको देखने को मिल सकता है, वर्टेक्स, ठीक है। अगर आपको मान लो दो से ज़्यादा इसमें, एक से ज़्यादा वर्टेक्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, वर्टिसेस, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं साइड या एज, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपको गिवन होगा। देखिए, सिटिंग आपको ऐसे कॉर्नर पे भी देखने को मिल सकती है, कॉर्नर पे इनसाइड या कॉर्नर में आउटसाइड, या आपको यहाँ पे भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। एज पे भी बैठने वाले पर्सन देखने को मिल सकते हैं। अब देखिए, जैसे एग्जांपल हम ले लेते हैं, दो दो करके सभी पर्सन जो है इस तरह से बैठे हैं, ठीक है, सभी फेस कर रहे हैं सेंटर की तरफ। तो इस केस में सभी का इनसाइड जो होगा, आ, सभी का राइट जो होगा, राइट होगा एंटी क्लॉकवाइज और लेफ्ट जो होगा वो बनेगा क्लॉकवाइज।
ठीक है। सिमिलर मैनर में अगर आप देखेंगे इसमें कि आपको यहाँ पे, जो आउटसाइड वाले होंगे उनका राइट इधर बनेगा, लेफ्ट इधर बनेगा, ठीक है, वो उसका ऑपोजिट बनेगा। बट मैंने देखो यहाँ पे ये चीज़ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं सर्कुलर Sitting Arrangement में, अगर आपने उसको गो थ्रू किया होगा तो आपको ये चीज़ें समझ आ रही होंगी। अब देखिए जैसे मान लीजिए यहाँ पे है ए और यहाँ पे है एम, तो ये दो पर्सन क्या हैं, एक दूसरे के ऑपोजिट में बैठे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होगा इसमें कि सर्कुलर Sitting Arrangement में कि उसमें दोनों तरफ से सेम मिलेगा। देखिए यहाँ पे कितने नंबर ऑफ पर्सन है, इसके राइट साइड को है चार, इस तरफ कितने हैं दो, तो ये डिफरेंट हो गया ना, ठीक है। सर्कुलर Sitting Arrangement में क्या होता है कि जो आठ लोग होंगे उसमें क्रॉस में आमने सामने जो पर्सन होंगे इस तरह से ये पर्सन होंगे आपको ऑपोजिट देखने को मिलेंगे, ठीक है, जिसमें कि तीन इधर हैं तीन इधर है, ऑपोजिट है, ठीक है। बट इस केस में ऐसा नहीं होगा, ओके। तो आपने याद रखना है कि पैरेलल लाइन जो है, पैरेलल लाइन में जो आमने सामने जो पर्सन होंगे वो एक दूसरे के ऑपोजिट बनेंगे। जैसे कि ये एक इसके ऑपोजिट आगे मान लीजिए यहाँ पे है पी और यहाँ पे है क्यू, तो पी और क्यू एक दूसरे के ऑपोजिट है। बट एक चीज़ का और आपने ध्यान रखना है कि जो पर्सन यहाँ पे जैसे ए है और ये क्यू है, ये भी क्या है, ये ऑपोजिट है, बट इनके ऑपोजिट जो बन रहा है वो इस तरह से बन रहा है, इनको बोलेंगे डायगोनली ऑपोजिट, ठीक है। डायगोनल किस तरह से होगा, जो कॉर्नर पे होते हैं पर्सन, वो जो पॉइंट्स होते हैं उनको अगर मिला दें तो डायगोनल बनाते हैं, ठीक है। तो आमने सामने वाली रोज में जो होंगे जो पर्सन वो डायगोनल ऑपोजिट बनेगा। अब ये कॉन्सेप्ट किसका आ गया, ये कॉन्सेप्ट आ गया आपका पैरेलल लाइंस का, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे एन है और यहाँ पे एस है, तो ये एक दूसरे के ऑपोजिट, यहाँ पे जी है और यहाँ पे टी है, ये एक दूसरे के ऑपोजिट जी और टी। बट जी को देखें तो एस से डायगोनली ऑपोजिट है, एन, एन को देखें तो टी से डायगोनली ऑपोजिट है, ठीक है। डायगोनली ऑपोजिट इवन आपको कॉर्नर्स पे भी मिल, देखने को मिल सकते हैं, तो इनको भी हम डायगोनली ऑपोजिट बोलेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है कि कहाँ पे पर्सन की पोजीशन दी गई है, उनकी फेसिंग कहाँ पे दी है। हो सकता है उसमें फेसिंग ऑलरेडी गिवन हो, हो सकता है उसमें फेसिंग आपको पहले से ही ना गिवन हो, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे, क्वेश्चन के थ्रू आपको ज़्यादा आइडिया लगेगा। इसमें गिवन है कि एट पर्सन इनके नाम दिए गए हैं, sitting on a square table, three on each side, ठीक है। इसमें बोला गया है कि तीन जो है एक साइड है और स्क्वायर टेबल के अराउंड ये बैठे हैं, ठीक है। तो किस तरह से बनेगा, इस तरह से होगी सिटिंग, तीन एक साइड को, तो एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है। सभी स्क्वायर टेबल के अराउंड बैठे हैं। जब आपको इनमें फेसिंग ना गिवन हो तो हम क्या कंसिडर करेंगे, उसको इनसाइड कंसिडर करेंगे, ठीक है। ये आपका एक पोजीशन बनी, सभी क्या कर रहे हैं, सभी इनसाइड है, ठीक है। तो इसलिए क्या आएगा, इसमें राइट होगा हमारे राइट की तरफ, मतलब एंटी क्लॉकवाइज, और लेफ्ट होगा हमारे लेफ्ट की तरफ, that is clockwise. Four are males and rest are female, तो रेस्ट फीमेल मतलब चार फीमेल, ठीक है।
A is sitting second to the right of H. H क्या है? एक फीमेल है। पहले आपने क्या करना है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है, ताकि आपको इसमें फिक्स पोजीशन मिल जाए। पोजीशन जो है देखिए कैसे इसमें डिफ्रेंशिएशन होगा। यहाँ पे अगर मान लो एक पर्सन है, मान लीजिए एच को मैं यहाँ पे रखता हूँ, तो उसके सेकंड राइट में ए इधर बन जाएगा, एच को इधर भी रखा जा सकता है, सेकंड राइट में ए इधर भी बन सकता है, ठीक है। बट इसमें हम पॉइंट्स देखेंगे। अगर मैं एच को यहाँ पे रखता हूँ, सेकंड राइट में ए बनाया, तो ए का डायगोनली ऑपोजिट नहीं बन पाएगा, ए का सिर्फ बनेगा ऑपोजिट, ठीक है। तो इसलिए आपने क्या करना है, पहले पॉइंट्स को पढ़ लेना है कि इसमें गिवन क्या है, ठीक है। अब देखिए जैसे F is sitting opposite to E who is sitting immediate, who is sitting left of D, B is opposite to C who is sister of G, A is immediate right of B, G is diagonally opposite to A. देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला गया है इसमें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ए की पोजीशन दी है, ए अगर मान लीजिए यहाँ पे इसके डायगोनली ऑपोजिट कौन बन रहा है, जी, ठीक है। जी के बारे में बोला और ए के बारे में क्या बोला कि ए बन रहा है सिस्टर किसकी, एच की। ए बन रही है सिस्टर एच की, मतलब ये फीमेल है। और सबसे पहला पॉइंट देखिए, A is second right of H, A जो है अपने आप सेकंड राइट में, मतलब यहाँ पे एच होगा, उसके सेकंड राइट में ये ए बन रहा है और एच क्या है, एक फीमेल, ठीक है। और आगे देखिए इसमें बोला गया है F is opposite to E and who is sitting left of D, B is opposite to C. और बी के रिगार्डिंग यहाँ पे एक और पॉइंट दिया था, देखिए A is immediate right of B और ए इमीडिएट राइट में बी के मतलब यहाँ पे बी है, उसके इमीडिएट राइट में ए बन रहा है, ठीक है। और बी किसके ऑपोजिट है, बी ऑपोजिट है सी के, और सी क्या है, सी सिस्टर है जी की, ठीक है। और जी के रिगार्डिंग क्या बोला कि G is not a male, तो जी मेल नहीं है तो ये क्या बन रही है, फीमेल, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए यहाँ पे बोला गया है कि F is opposite to E, F opposite है ई के, जो कि कहाँ पे है, लेफ्ट में है डी के। अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ऑपोजिट में तो यही पोजीशन बचती है, तो एफ ऑपोजिट है ई के और ई अपने आप किसके लेफ्ट में है, डी के। तो अभी देखिए यहाँ पे सभी पर्सन की पोजीशन आ चुकी है, ठीक है। फीमेल्स को हमने यहाँ पे बता दिया है कि किस तरह से कौन से पर्सन है, जो माइनस है माइनस फीमेल को बता रहा है, ठीक है। अब इसमें पूछा गया है कि who are G's neighbour, G के नेबर कौन कौन है, एफ और सी इसके नेबर बन रहे हैं, तो ऑप्शन ए इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, किस तरह से आपने इसको अटेम्प्ट करना है ये भी आपको पता चला होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। इस क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पे कि एट फैमिली मेंबर्स इनके नाम दिए गए हैं, ठीक है, sitting around a square table in such a way that two person are sitting on the each four side, ठीक है। दो पर्सन है, दो दो करके इस तरह से बैठे हुए हैं पर्सन, दो यहाँ पे, दो इधर, ठीक है, दो इधर और दो इधर। और क्या कर रहे हैं, देखिए मैंने यहाँ पे पहले ही बना दिया इसको, एक्चुअली यहाँ पे सभी कर रहे हैं फेस सेंटर की तरफ, ठीक है। तो सेंटर फेसिंग इस तरह से आएगा, सभी का राइट इस तरफ, सभी का लेफ्ट इस तरफ, ठीक है। आगे देखिए आपने क्या करना है, आपने इसको ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन को कि member of each side facing the member of opposite side, मतलब इस साइड के मेंबर अपोजिट साइड के मेंबर को फेस कर रहे हैं। X and U are exactly opposite to each other. देखिए हो सकता है यू यहाँ पे हो, एक्स ऊपर बने, यू इधर भी हो सकता है, एक्स ऊपर बने, ऐसे भी हो सकता है, दो कंडीशन है, ठीक है। और आगे बोला गया है कि U Y is immediate right of U, Y immediate right में है यू के, T and Q are on the same side, ठीक है। अभी भी हमें प्रॉपर पॉइंट नहीं मिला। Q is exactly opposite to V who is to the immediate left of W, ठीक है। अभी तक हमें प्रॉपर पॉइंट नहीं मिला, बट यहाँ पे देखिए T is an immediate right of Y, ठीक है। देखिए अगर मैं मान लीजिए वाई को यहाँ, यू को यहाँ पे करूँ, इसके ऑपोजिट में एक्स ये बन रहा है, ठीक है, और इसके इमीडिएट राइट में कौन बन रहा है, Y is to the immediate right, इसका इमीडिएट राइट बनेगा यहाँ पे, और इस वाई के इमीडिएट राइट में कौन बन रहा है, टी, और टी के ऑपोजिट में कौन बन रहा है, टी के ऑपोजिट में बन रहा है, टी के बिल्कुल साथ में। देखिए यहाँ पे T and Q are on the same side, T के इमीडिएट राइट में या बिल्कुल साथ वाली साइड में यहाँ पे बन रहा है क्यू, और क्यू के रिगार्डिंग अगर हम देखें इसमें पॉइंट बोला गया है कि Q is exactly opposite to V who is to the immediate left of W, कि क्यू जो है वी के ऑपोजिट है और वी अपने आप कहाँ पे इमीडिएट लेफ्ट में है डब्ल्यू के, इस तरह से बन रहा है, ठीक है। और इसमें देखिए यहाँ पे जो पॉइंट हमारे पास मिल रहा है, देखिए प्रॉपर इसमें सीटिंग बन रही है, बट अगर मान लीजिए यू को यहाँ पे करते और उसके इमीडिएट राइट में वाई इधर होता, उसके इमीडिएट राइट में टी, तो टी और क्यू साथ में नहीं बन पाते, वो केस हमारा गलत बनता है, ठीक है। तो आपने बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि एक बार हमें फिक्स पॉइंट मिल जाए उसके थ्रू हम बना सकते हैं। देखिए जैसे इसमें बोला कि X is immediate left of which person, हमें यहाँ पे एक पर्सन को पुट करना है जो कि कौन सा बनता है, वो बनता है जेड, जो कि यहाँ पे रहता है, ठीक है। तो एक्स जो है किसके इमीडिएट लेफ्ट में है, इमीडिएट लेफ्ट में देखें तो वी के इमीडिएट लेफ्ट में एक्स बन रहा है, तो कौन सी ऑप्शन बन रही है, वी के इमीडिएट लेफ्ट में, मतलब बी ऑप्शन जो होगा इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन गिवन है यहाँ पे, इसमें गिवन है कि एट पर्सन्स है, इनके नाम दिए गए हैं, are sitting around a square table in such a way that four of them sit at the four corners of the square while four at the middle of the each side, ठीक है, चार कॉर्नर पे चार साइड पे। The one who sit at the four corner face the centre, जो कॉर्नर्स वाले हैं वो सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं, ठीक है, और जो मिडल ऑफ द साइड है वो क्या कर रहे हैं, वो आउटसाइड फेस कर रहे हैं।
ठीक है, अब देखिए पहला गिवन है यहाँ पे E who faces the centre sits third to the right of J. E जो कि सेंटर में फेस कर रहा है वो थर्ड राइट में है जे के। देखिए अगर मैं ई को यहाँ पे प्लेस करूँ, जे के थर्ड राइट में कैसे बनेगा? इसकी पोजीशन देखिए, इसी तीसरी पोजीशन वन टू थ्री, यहाँ पे जे हो सकता है या फिर इस जगह पे जे हो सकता है, दोनों में से एक जगह पे जे होगा, या तो होगा इस जगह पे या होगा इस जगह पे। ठीक है, अब हम इसमें देखते हैं पोजीशन। अगर मैं इसको देखूं इस पोजीशन से जो लेफ्ट इधर इस तरफ बन रहा है तो इससे थर्ड लेफ्ट नहीं बन, थर्ड राइट नहीं बन पाएगा। बट अगर इस पोजीशन में जे को रखा जाए उसका थर्ड लेफ्ट ये बन रहा है, थर्ड राइट बन रहा है एक्चुअली। ठीक है, I who face the centre is not an immediate neighbour of J. I जो कि सेंटर में फेस कर रहा है वो जे का नेबर नहीं है, मतलब इसके साथ में आई नहीं आएगा, आई की पोजीशन ये बनेगी। ठीक है, अगला पॉइंट है only one person sit between J and K. J और के के बीच में एक ही पर्सन है, तो के इधर भी हो सकता है, एक छोड़ के इधर भी हो सकता है, दो पॉसिबिलिटीज है। ठीक है, आगे है H sits second to the right of F, F faces the centre. देखिए अगर मैं एफ को यहाँ पे रखूंगा उसका सेकंड राइट तो आई बना जो कि गलत बन जाएगा। एफ को अगर यहाँ पे प्लेस करूंगा तो एच को इधर प्लेस किया जा सकता है। ठीक है, और आगे है इसमें कि G is not an immediate neighbour of E, G E का इमीडिएट नेबर नहीं है, इन दो जगह पे जी नहीं होगा तो जी कहाँ पे आएगा, ऊपर। अब देखिए एक पर्सन के एक पर्सन छोड़ के के बना, तो एक तो पोजीशन ये थी, एक पोजीशन ये बन रही है, तो यहाँ पे के बन जाएगा। और कौन सा पर्सन इसमें हमने पुट नहीं किया, कौन सा रहता है इसमें, एल को हमने यहाँ पे पुट नहीं किया तो एल ये आ जाएगा और एल की पोजीशन ये बनी। हमें क्या बताना है कि who is to the immediate right of G, G के इमीडिएट राइट में कौन है, जी का इमीडिएट राइट बन रहा है यहाँ पे एच, एच इसमें बन रहा है तो एच हमारा बन रहा है ऑप्शन बी में। ठीक है, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, आपने इसको गो थ्रू कर लेना है। ठीक है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी इनमें फेसिंग दी है। ठीक है, तो हम अपने रेफरेंस के लिए लेफ्ट और राइट जो है नहीं ले सकते। ठीक है, हम लेफ्ट टर्न या राइट टर्न रेफरेंस में नहीं ले सकते। जैसे कि ये क्वेश्चन है, ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में गिवन है कि आठ लोग हैं जिनमें इनकी सीटिंग दी गई है स्क्वायर टेबल में इस तरह से कि चार जो है वो कॉर्नर पे बैठे हैं, चार कहाँ पे बैठे हैं, middle of the side. The one who sit at the four corner face the centre, almost वही क्वेश्चन है। ठीक है, the one who sit at the middle of the side face outside, middle वाले आउटसाइड है और जो कॉर्नर वाले हैं वो इनसाइड है। ठीक है, each one of them like different subject. देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल बढ़ाया गया है, इनके सब्जेक्ट यहाँ पे डाल दिए गए हैं। ठीक है, none of the information given Given in necessary in the same order. मतलब जैसे यहाँ पे बताया गया कि इसी ऑर्डर में नहीं है कि ए को यहाँ पे जो है मैथमेटिक्स पसंद है, बी को हिंदी पसंद है, सी को इंग्लिश पसंद है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें इसको बना के देखना है। पहला गिवन है कि C sits third to the left of the one who likes geography. C कहाँ पे है, थर्ड लेफ्ट में उस पर्सन के जिसको ज्योग्राफी पसंद है। The one who like geography faces outside, facing बताइए, ठीक है। तो इस तरह से आप इसमें अरेंजमेंट बनाएंगे, कॉर्नर वाले इनसाइड और मिडल वाले आउटसाइड, ठीक है। इसमें हो सकता है हमें एक और केस की ज़रूरत पड़े तो छोटे-छोटे मैं यहाँ पे केसेस बना लेता हूँ, ठीक है। देखिए इसमें बोला गया है कि जो ज्योग्राफी वाला पर्सन है वो कहाँ पे कर रहा है, फेस कर रहा है आउटसाइड। तो ज्योग्राफी वाला ये पर्सन बना, और इसके विद रिस्पेक्ट किसको बोला गया है, इसके विद रिस्पेक्ट बोला है कि सी जो है थर्ड लेफ्ट में, इसका थर्ड लेफ्ट कहाँ पे बनेगा, आउटसाइड है तो उसका थर्ड लेफ्ट बनेगा, एंटी क्लॉक तो सी इधर बने, ठीक है। सिमिलरली इस केस में भी हम उसको पुट कर सकते हैं। Only two person C sit between C and H, C और एच के बीच में दो पर्सन है। The one who like mathematics sit on the immediate right of H. देखिए अब यहीं से हमारे पास दो केसेस बन जाएंगे, सी और एच के बीच में दो, दो छोड़ के यहाँ पे एच बन सकता है। सिमिलरली इस केस में ज्योग्राफी वाला ये बना, सी इधर है, दो पर्सन छोड़ के एच इधर भी बन सकता है, दो केसेस बन गए, ठीक है। हम साइड बाय साइड इनको डिस्कस करते जाएंगे। The one who likes chemistry sits second to the right of G. देखिए इसमें ये हमने पॉइंट कर दिया था कि the one who like mathematics sit on the immediate right of H, H के इमीडिएट राइट, इसका इमीडिएट राइट कहाँ पे बनेगा, ऊपर, यहाँ पे बनेगा मैथमेटिक्स वाला पर्सन, तो ये मैथ्स वाला पर्सन है। इस केस में देखिए इसका इमीडिएट राइट कहाँ पे बनेगा, इसका इमीडिएट राइट बनेगा इधर, तो यहाँ पे बनेगा मैथ्स वाला पर्सन, ठीक है। और आगे है कि the one who like chemistry sit second to the right of G, और जी के रिगार्डिंग है, G is neither an immediate neighbour of H nor C. G किसका नेबर नहीं है, ना तो एच का नेबर है ना ही सी का नेबर है, और जी इधर बन सकता है या फिर इधर, ठीक है। और जी को क्या नहीं पसंद, जी को ज्योग्राफी भी नहीं पसंद। इस केस में तो जी यहाँ पे बना, बट इस केस में देखिए जी इधर नहीं बन सकता, जी इधर नहीं बन सकता, तो जी की दो पोजीशन बन, बन जाएंगी, या तो इधर या फिर इधर। बट इस केस में बोला गया है कि जी के विद रिस्पेक्ट बोला है यहाँ पे कि the chemistry, the one who like chemistry is second to the right of G, G, G के सेकंड राइट। मान लीजिए ये जी है तो इसका सेकंड राइट कहाँ पे बन रहा है, इसका सेकंड राइट जो बन रहा है वो बन रहा है ऊपर, बट इस केस में सेकंड राइट इधर ही बन रहा है, मतलब यहाँ पे जी आएगा और केमिस्ट्री वाला जो पर्सन है वो बन रहा है ऊपर, ठीक है। इस केस में देखिए जी यहाँ पे है, उसका सेकंड राइट कौन बन रहा है, ये सी बन रहा है केमिस्ट्री वाला पर्सन, ठीक है।
नेक्स्ट है only one person sit between A and the one who like chemistry. A और केमिस्ट्री के बीच में एक पर्सन है, ठीक है, ये केमिस्ट्री वाला है, एक छोड़ के नीचे जी बन रहा है, केमिस्ट्री वाला यहाँ पे एक छोड़ के ये जो मैथमेटिक्स वाला है ये बनेगा ए, ठीक है। सिमिलरली ये केमिस्ट्री वाला पर्सन है, एक छोड़ के जी बन रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे तो नहीं बनेगा, तो दूसरी तरफ सी के साथ में ए बन रहा है, ठीक है। D is not an immediate left of the one who like physics. D जो है उसके इमीडिएट लेफ्ट में नहीं है जिसको फिजिक्स पसंद है। देखिए D, sorry D is on the left, मैं इमीडिएट उसमें नॉट बोल गया, तो D is on the immediate left of the one who like physics. तो फिजिक्स वाला जो पर्सन है, मान लीजिए यहाँ पे फिजिक्स है, उसके इमीडिएट लेफ्ट में कौन बनेगा, डी, तो ये गलत बनेगा। क्या इसका इमीडिएट लेफ्ट बन सकता है? इसका इमीडिएट यहाँ पे लेफ्ट यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे अगर मैं फिजिक्स करूँ तो उसका इमीडिएट लेफ्ट ये बनेगा, ठीक है, जो कि गलत बनेगा। इस जगह पे अगर मैं फिजिक्स वाला पर्सन करता हूँ तो उसका बन जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो एच है ये बना फिजिक्स वाला और उसके इमीडिएट लेफ्ट में जो पर्सन है वो बन रहा है डी, ठीक है। क्या हम इस जगह पे भी इसको पुट कर सकते हैं? तो देखिए यहाँ पे अगर मैं जी को पुट करूँ, जी के रिगार्डिंग है कि G does not like physics, ये नहीं कर सकते। तो इस जगह पे अगर मैं पुट करना चाहूँ इस जगह पे कहीं पे, तो यहाँ पे भी नहीं कर पाएंगे, इस जगह पे भी नहीं कर पाएंगे, तो इसमें कहीं पे भी इसको प्लेस नहीं किया जा सकता। तो सेकंड केस आपका गलत है, पहला ही केस आपका एप्लीकेबल है। ई लाइक्स हिस्ट्री, ई को हिस्ट्री पसंद है, E is not an immediate neighbour of A, E को हिस्ट्री पसंद है और वो ए का नेबर नहीं है, तो इधर आएगा ई हिस्ट्री, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है the one who like Hindi is an immediate neighbour of E. Hindi वाला जो पर्सन है वो किसका नेबर है? वो ई का नेबर है, तो मतलब ये जो जी है ये हिंदी वाला पर्सन बना, ठीक है। और नेक्स्ट है the one who like biology is an immediate neighbour of F. Biology वाला जो पर्सन है वो किसका इमीडिएट नेबर है? देखिए कहीं पे भी हम प्लेस नहीं कर पाएंगे। एफ को अगर मैं यहाँ पे प्लेस कर पाऊँ करूँ जो जिसको ज्योग्राफी पसंद है, तो बायोलॉजी वाला जो पर्सन है वो कौन बनेगा? वो डी बनेगा, ठीक है। और इसमें एक इसमें लास्ट में पॉइंट रहता है कि एक पर्सन को हमने यहाँ पे प्लेस नहीं किया, उसको हम प्लेस कर देते हैं, ठीक है। देखिए इसमें कौन सा रहता है, एक तो यहाँ पे सब्जेक्ट रहता है, देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी पर्सन आ चुके हैं। सब्जेक्ट इसमें रहता है कौन सा, सब्जेक्ट रहता है इंग्लिश, ठीक है। और कौन सा पर्सन हमने इसमें प्लेस नहीं किया, देखिए ए आ चुका है, ठीक है, बी सी आ चुका है, बी नहीं आया तो बी को यहाँ पे प्लेस करो। और बी को क्या पसंद है, बी को पसंद है इसमें English, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ पे इंग्लिश वाला, ठीक है। तो ये बना अरेंजमेंट। अब हमने क्या करना है, हमने इसका क्वेश्चन देखना है। तो क्वेश्चन क्या किया बना इसमें कि how many sit, how many person sit, तो ये शायद इससे रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो ये था हमारा अरेंजमेंट इसमें जिसमें कि हमने क्वेश्चंस को डिस्कस किया। तो I hope आपको ये समझ आ चुका होगा, ठीक है। इसके रिलेटेड आपको जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया तो उसके रिलेटेड आपको बड़ा क्वेश्चन बन सकता है। और साथ ही साथ मैं अभी आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि abhipedia माइक्रोवर्स Micro Courses क्या है, इनके बारे में देखिए। अगर आप किसी भी एग्जाम को प्रिपेयर कर रहे हैं उसमें आपको जो है एक तो कंप्लीट आपको बनेगा, उसमें जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनका आप जो है बंडल पैकेज परचेज कर सकते हैं, या किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट की अगर हम बात करें, जैसे रीजनिंग की ही बात करें, तो उसमें से भी आपको क्या होंगे, टॉपिक्स भी होते हैं आगे। अगर आपको किसी एक टॉपिक में प्रॉब्लम है, जैसे मान लीजिए Sitting Arrangement में ही प्रॉब्लम है, आप चाहते हैं कि सिर्फ वही हमने वही जो है टॉपिक करना है, तो आप उसको परचेज़ कर सकते हैं, उस टॉपिक को ही परचेज़ कर सकते हैं from abhipedia micro course, microverse से Micro Course के तौर पे, ठीक है। तो ये सारी फैसिलिटी आपको abhipedia प्रोवाइड कर रहा है एंड इसको आप अवेल कर सकते हैं। And that is all for now. And इसी तरह की वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन के लिए और वैल्यूएबल कंटेंट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। That is all for now.